नमस्कार, जय माता दी। मैं आचार्य इंद्रदेव वशिष्ठ कालिका धाम ज्योतिष से आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो पर हम जानकारी देने की कोशिश करेंगे वृषभ राशि और 2023 का वर्ष कैसा रहने वाला है, क्या-क्या चीज़ें आपके लिए बहुत अच्छी होने वाली है, किन चीज़ों पर सावधानी रखनी होगी, कौन-कौन से महीने में किन-किन चीज़ों पे आपको फायदा हो सकता है और क्या-क्या नुकसान हो सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, जब आप किसी बहुत महत्वपूर्ण विषय पर निर्णय लेने वाले हों तो फिर तो पूरी कुंडली का विश्लेषण कराना बहुत ज़रूरी बन जाता है। और ये जो राशिफल है इसे आप वृष राशि और वृष लगन दोनों तरह से विचार करें, दोनों लोग देखें तो आप पाएंगे कि बहुत सटीकता के साथ आप पर लागू होगी ये चीज़ें। वृषभ राशि वालों के लिए 2023 का वर्ष कैसे रहेगा, बहुत संक्षिप्त में लेकिन बहुत गूढ़ जानकारी आपको देने वाले हैं इस वीडियो पर। सबसे पहले बात करें वृषभ राशि, इसके स्वामी शुक्र कहे गए, कहे गए हैं। राशि चक्र के हिसाब से दूसरे नंबर की राशि कही गई है और वृषभ राशि के स्वामी शुक्र हैं, तो ऐसे लोग, वृषभ राशि वाले लोग बहुत कामयाब, बहुत ही सफल और बहुत ही दिमाग वाले हुआ करते हैं। थोड़ा जिद्दी स्वभाव होता है और ये अपने ईगो पर कई बार काबू नहीं रख पाते, जिसकी वजह से कई बार चीज़ें कुछ खराब हुआ करती हैं। लेकिन वहीं पर शुक्र की प्लेसमेंट अच्छी हो, लगन की प्लेसमेंट अच्छी हो, तो ऐसे लोग जिस भी काम में हाथ डालते हैं और काम को पूरा करके ही दम लेते हैं और बहुत अच्छी तरह से सफल होते हैं। हर तरह के सुख सुविधा का साधन, लग्जरी लाइफ वृषभ राशि के लोगों को मिला करती है। थोड़ा सा उपाय, थोड़ी सी परहेज, थोड़ी सी मेहनत से और थोड़ा कुंडली का सपोर्ट हो तो। आइए बात करते हैं वृषभ राशि 2023 का महीना। देखिए, कई मायनों में ये 2023 का साल आपके लिए खास रहने वाला है। हमने यहाँ पर विश्लेषण करके जो भी चार्ट तैयार किया है, गुरु और शनि के प्रभाव में रहने वाले हैं 2023 में लगभग लगभग आप इस वर्ष आप 2023 में अपने लक्ष्य की प्राप्ति जरूर करते नजर आते हैं वृषभ राशि के लोग। ये कुछ आपकी राशि पर ऐसा यहाँ पर गोचर बन रहा है। हालांकि साल की शुरुआत सूर्य अष्टम में और शनि नवम भाव में होने से शुरुआती तौर पे थोड़ी सी सावधानी बरतने की ज़रूरत है। स्वभाव में थोड़ी तेजी रह सकती है, जिससे रिलेशंस खराब हो सकते हैं। बात व्यवहार में अपने बहुत ज़्यादा कुशलता लाएं। पत्नी के साथ संबंध अच्छे होंगे। बारहवें राहु विदेश यात्रा आपको यहाँ पर 2023 में अगर विदेश यात्रा करना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, तो वृषभ राशि के लोगों को 2023 में विदेश जाने का अच्छा खासा मौका मिलेगा और विदेश का काम बनता हुआ नजर आता है।
इस 2023 में जिन जातकों का वृषभ राशि वालों का विवाह नहीं हुआ है, शादी नहीं हुई है, तो विवाह भी होता हुआ नजर आता है। विवाह लगभग लगभग हो जाएगा, ऐसा संजोग बन रहा है। संबंधों में सुधार होगा, नए संबंध स्थापित होंगे। यहाँ पर एक चीज और, यहाँ वृषभ राशि के जितने भी लोग हैं जिन्हें संतान प्राप्ति में कुछ कठिनाइयाँ थी या दिक्कतें हो रही थी, तो बार बार अवरोध हो रहा था या मिसकैरेज ऐसी कोई भी समस्या थी, तो अब आप उस समस्याओं से छुटकारा पाते नजर आते हैं। आपको संतान की प्राप्ति यहाँ पर होगी। व्यर्थ विवाद हो सकता है, मन परेशान रहेगा। स्वास्थ्य के लिहाज से वृषभ राशि के लोगों पर लोगों को बहुत सावधानी रखनी होगी, हालांकि पूरे साल रखनी चाहिए। शारीरिक समस्याएं जिन जातकों को पहले से है उन्हें बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। खासकर अप्रैल अप्रैल के बाद आपको स्वास्थ्य में समस्याएं फिर से बढ़ सकती हैं, डॉक्टरों के चक्कर काटने पड़ सकते हैं। तो स्वास्थ्य को लेकर के समस्या और मन परेशान रह सकता है। गुप्त शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं, विरोधी आपको बराबर परेशान करने की कोशिश करेंगे, आपसे द्वेष, चुगली, निंदा, इस सब चीज़ों में तत्पर रहेंगे। परंतु यहाँ पर थोड़ी सी सावधानी आपको बहुत ज़्यादा फायदा देने वाली है। वैसे एक बात अगर बताऊं तो यहाँ पर आपको 2022 में जितने भी आपके लीगली काम है, कागजी काम है, उन्हें बहुत सावधानी, चाहे वो गाड़ी के पेपर से लेके हो, तो कोई भी काम बहुत सावधानी से करने की ज़रूरत पड़ेगी और किसी व्यर्थ विवाद से बचे, क्योंकि यहाँ पर अप्रैल के बाद गुरु चंडाल की युति बारहवें भाव में बनेगी, तो यहाँ पर अस्पताल में चक्कर पड़ जाना या घर के किसी पेरेंट्स को लेकर के दवाइयों में खर्चा होना, खुद के स्वास्थ्य में दिक्कतें, व्यर्थ विवाद, कोई पुलिस आदि केस का चक्कर चल जाए, ऐसी चीज़ों का भय भी बना रहेगा। तो इन चीज़ों में सावधानी रखनी होगी। इसके अतिरिक्त आपको अपने लक्ष्य की प्राप्ति होती हुई 2023 में वृषभ राशि वालों को जरूर होगा। धन का सुख, भूमि, भवन, वाहन, मकान का सुख, विवाह का सुख, संतान का सुख, ये सारे सुख 2023 में वृषभ राशि वालों के लिए बनते यहाँ पर। तो जनवरी के महीना तो कुछ ऐसा रहेगा शुरुआत। फरवरी में बात करें तो फरवरी में शुक्र उच्च होने से, यानी कि मीन में होने से, जिन लोगों का कोई पत्नी के साथ, जीवन साथी के साथ, पति या पत्नी के साथ मतभेद चल रहा था, तो वो मसला सॉर्ट आउट होता नजर आता है, सुधरता नजर आता है, विवाह होता हुआ नजर आता है। पत्नी से संबंध अच्छे होंगे, पत्नी के साथ संबंध मधुर बनेंगे। गृहस्थ जीवन में पत्नी के साथ घूमने फिरने का मौका भी आपका मिलता हुआ नजर आता है। शादी की बात कहीं चल रही थी तो बहुत अच्छा रहेगा। अब जिन लोगों का काम ग्लैमर, फैशन, मीडिया, कपड़े, गारमेंट्स इनका है, तो फरवरी महीने में बहुत ही सुंदर संकेत मिलते हैं। व्यापार में अच्छा उछाल होगा, कोई काम रुका था आपका वो भी बन जाएगा, किसी का सहयोग मिलेगा, नई पार्टी मिलेगी, नए परिवर्तन आप कर सकते हैं, नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के लिए फरवरी का महीना बहुत बढ़िया रहेगा और जिनका ऑलरेडी काम चल रहा है तो बहुत अच्छा रहेगा। देखिए, शुक्र पैसन के भी ग्रह माने जाते हैं।
शुक्र को बहुत सारी चीज़ों पर अधिकार प्राप्त है। जिनकी कुंडली में शुक्र फर्स्ट हाउस में बैठ जाए, बाकी लगन की पोजीशन अच्छी हो तो शनि राहु केतु सब बाद में आते हैं, तो बहुत सारा सुख, बहुत सारी चीज़ों को बैलेंस करते हैं शुक्र। तो यह फरवरी के महीने में शुक्र से संबंधित काम बहुत अच्छा रहेगा। मार्च और अप्रैल में यहाँ पर साहस में वृद्धि होगी। मार्च और अप्रैल के महीने में साहस में वृद्धि होगी। स्त्री से लाभ, नए संबंधों की शुरुआत हो सकती है, नए प्रेम संबंधों की शुरुआत हो सकती है, नए रिलेशनशिप बन सकते हैं। और अगर आप बिजनेस व्यापार करते हैं तो नए लोगों से मिलना जुलना शुरू रहेगा। नौकरी पेशे में है तो आपको यहाँ पर अच्छी नौकरी, नौकरी में प्रमोशन मिलता हुआ भी नजर आता है। घूमने फिरने का आपका मौका मिलेगा। यहाँ पर परिवार संबंधियों के साथ थोड़ा सा सावधानी बरतने की ज़रूरत है, मन मुटाव रह सकता है। देखिए, एक चीज़ बहुत ध्यान से समझने की ज़रूरत है यहाँ पर कि बृहस्पति एकादश भाव में आपके राशि से गोचर कर रहे हैं, शनि 17 जनवरी तक नाइन्थ हाउस में आपके राशि से नवम गोचर करेंगे, फिर दसम भाव में जाएंगे। दसवां घर शनि का खुद का घर है, काल पुरुष चक्र के हिसाब से वहाँ पर राशि भी उनकी आती है, लेकिन शनि को बहुत ज़्यादा पसंद है ईमानदारी और अथक प्रयास, मेहनत। तो यहाँ पर आलस्य से दूर रहना पड़ेगा, आलस आपको परेशान कर सकता है। तो इन चीज़ों में सावधानी रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती रहेगी आपको। आगे बढ़ेंगे, अगर मार्च अप्रैल की बात करेंगे तो सेहत में थोड़ी सी खराबी रह सकती है। आप हॉस्पिटल जा सकते हैं अपने संबंधियों के या अपने परिवार को, सॉरी अपने परिवार वालों को लेकर के, ये किसी को स्वास्थ्य को, माता या पिता को, यानी दवाई पर खर्चा होता नजर आता है। बारहवें राहु, राहु की स्थिति खराब हो, जैसे गुरु चंडाल दो, दोष बनता है, तो जैसे मैंने पहले कहा कि पागल खाना, दवा खाना, जेल खाना, इन सब चीज़ों का भय बना करता है, तो यहाँ पे सावधान रहना चाहिए। वहीं पर विदेश जाने के लिए वो अच्छा मौका रहता है। तो मई जून में तिग्रही तीन ग्रहों की युति बनेगी, जिस पर शनि की दृष्टि बनी रहेगी, जिससे आपको बॉडी में दर्द, लीवर्स, किडनी आदि में समस्याएं उत्पन्न होने का भय, जिन्हें पहले समस्याएं चल रही हैं उन्हें बहुत सावधानी रखने की जरूरत पड़ेगी। फीवर आदि, बुखार आदि की समस्याएं, ज्वर आदि की समस्या समझ, परेशान कर सकती हैं। पिता के साथ मतभेद रह सकता है। तंत्र मंत्र पर, टोटक टोने टोटके पर आपकी रुचि बढ़ेगी, इन चीज़ों तरफ खिंचाव बढ़ेगा, मानसिक तनाव रहेगा, स्वभाव गर्म रहेगा। तो स्वभाव को लेकर के सचेत रहें। कौन से महीने में? मई और जून के महीने में आपको वाहन भी बहुत ध्यान से चलाने की जरूरत पड़ेगी। जुलाई और अगस्त का महीना कार्यस्थल पर बदलाव हो सकता है, कुछ चेंजिंग कर सकते हैं, व्यापार में, बिजनेस में बढ़ा सकते हैं, कुछ परिवर्तन कर सकते हैं, कार्यस्थल के स्वरूप को भी आप चेंज कर सकते हैं, ऐसा योग यहाँ पर बनता है। मंगल शुक्र बुध की युति आपको बहुत बड़ी जिम्मेवारी कोई दे सकती है। अगर आप राजनीतिक क्षेत्र से हैं तो सफलता मिल सकती है, बड़ी जिम्मेवारी मिल सकती है। वैसे भी आप किसी बड़ी नौकरी में हैं तो आपको कोई प्रमोशन, कोई बड़ी जिम्मेवारी हाथ लग सकती है, तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। सितंबर और अक्टूबर के महीने में सुख समृद्धि के साधन बढ़ेंगे, रिश्तों में सुधार होगा, मकान बनाने का, जगह लेने का, वाहन लेने का कोई प्लान चल रहा था तो वो बड़े आसानी से इन महीनों में सफल होता नजर आ रहा है। परंतु वहीं पर किसी नज़दीकी मित्र से धोखे का शिकार आप हो सकते हैं। हालांकि वृष राशि में धोखा लगभग लगभग पूरे साल सावधान रहने की जरूरत है। आपके अपने, आपके संबंधित लोग, आपके साथ काम करने वाले लोग भी आपको नुकसान या धोखा जरूर देंगे, ऐसी युति बनती है यहाँ पर। मित्रों का तालमेल अच्छा होगा, सुख का साधन बढ़ेगा और इन्हीं महीने में सितंबर अक्टूबर में आप अक्टूबर में जाकर के गुरु चंडाल जो दोष यहाँ पर बन रहा है, इससे आपको मुक्ति मिलती नजर आती है। यानी कि बृहस्पति महाराज, राहु महाराज वहां से ट्रांजिट होंगे, अलग हो जाएंगे। फिर बात करते हैं नवंबर और दिसंबर का महीना। 16 नवंबर तक समय थोड़ा सा कठिन जाएगा। नवंबर महीने में व्यर्थ विवाद होने का डर बना रहेगा, चोट का भय, लॉटरी सट्टा जुए तरफ आपका झुकाव बढ़ेगा जिससे नुकसान ही होगा, इसलिए इससे बचें। परंतु 16 नवंबर के बाद मंगल वृश्चिक में आने से साहस में वृद्धि, पराक्रम बढ़ेगा, यानी कि ऊर्जा शक्ति आपकी तेज होगी। किसी महिला मित्र से, किसी स्त्री के सहयोग से आपका काम बनेगा। यहां पर एक चीज आपको और बता दूं, वृष राशि वालों को 2023 में अपने चरित्र कैरेक्टर को लेकर के सावधान रहने की जरूरत है। झूठे आरोप प्रत्यारोप रखने के चांस है। किसी महिला की वजह से, किसी स्त्री की वजह से आपको बदनामी का सामना भी करना पड़ सकता है। देन लेन बहुत ध्यान से करें, मित्रों का सहयोग बनता रहेगा। और 2023 में, पूरे 2023 में आपको दुर्गा सप्तशती या माँ दुर्गा की आराधना करनी चाहिए और इसी के साथ साथ अपनी दिनचर्या को सही रखना चाहिए, समय समय पर ग्रहों का उपाय करते रहना चाहिए। तो ये है 2023 का संक्षिप्त में आपको बताने की कोशिश की। बहुत कुछ खास भी आपने सुना होगा। हमने शुरू में ही कहा है कि लक्ष्य की प्राप्ति 2023 में आप कर सकते हैं, सोची हुई योजनाएं आपकी जरूर सफल होगी, थोड़ा सा परहेज, थोड़ा सा उपाय से। बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।